Hello friends, कैसे हो आप? Jai maa tarot में आपका स्वागत है। Jai maa tarot आपका अपना टैरो। गाइस, Jai maa tarot की जनरल रीडिंग का टॉपिक है आपके person की ट्रू intention. हाँ जी हाँ, यानी कि उस इंसान की सच्ची भावना जिनको आप प्यार करते हो। ये reading he she same gender सभी लोगों के लिए है। कलेक्टिव और timeless reading है। आप जब जी चाहे इसे देख सकते हो, जितनी रेजोनेट करे रख लेना, बाकी जाने देना। लेकिन ये बात पक्की है, इस रीडिंग में बहुत से बहुत सी क्लैरिटी मिलेगी, साथ में मिलेगी एक एडवाइस जो रीडिंग में एंड में जो आपके रिश्ते को करेगी बेहतर, जो आपके दिल को देगी सुकून। तो गाइस, अगर आप लव प्यार मोहब्बत रिलेशनशिप के रिश्ते में हैं तो आप अपने person को याद कीजिए और उनको इमेजिन करते हुए ये वीडियो को देखें, ताकि वीडियो आपको अच्छे से समझ आए और आपकी जो एनर्जी है आपके person तक पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं, क्योंकि उस बंदे की एनर्जी तो इन कार्ड्स में निकल आएगी, तो आपकी भी पहुंचनी ज़रूरी है। सामने को पत, सामने वाले को पता लगना चाहिए कि मैंने क्या करा है और किसको छोड़ा है या किससे दूर हूँ। फर्स्ट कार्ड देखते हैं गाइस कौन सा है। The hermit major arcana का कार्ड। सेकंड गाइड, ये भी मेजर अरकाना का डेथ का कार्ड है, तेरह नंबर का। बहुत कुछ उलझा पड़ा लगता है गाइस, दोनों कार्ड बता रहे हैं आपका। उसकी ट्रू लीजिए, इनकी कसर थी। The hanged man, आप जानते हो तीनों कार्ड जो है मेजर अरकाना से हैं। टेन ऑफ कप्स, दो कार्ड इकट्ठे आए हैं गाइस। फाइव ऑफ वॉन्ड्स, नीचे है four of pentacles. The devil, three of cups, two of pentacle, the lover. और बॉटम में क्या है गाइस, आप भी देख लीजिए, मैंने तो देख लिया है, किंग ऑफ वॉन्ड्स। तो गाइस आज का रीडिंग का टॉपिक है आपके person की ट्रू intention क्या है। तो चलिए रिश्ते का थोड़ा पास्ट में जाते हैं, थोड़ा आगे का, अब का और थोड़ा आगे का, क्योंकि रीडिंग तभी समझ आती है। मेन मेन बता दूं तो सिर्फ चार कार्ड ही काफ़ी है, तीन कार्ड ही काफ़ी है, पर नहीं। तो गाइज अगर मैं बात कहूँ आपके प्यार की, आपके कनेक्शन की, तो आपका जो कनेक्शन है ना गाइज, वो प्यार वाला, लव वाला और क्या है, हार्ट टच प्यार है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप दोनों इस रिश्ते में अगर आए हो तो किसी ऐसी चीज़ की वजह से नहीं कि जिसको टाइम पास जैसा नाम दिया जाए। लेकिन गाइज यहाँ पे डेविल का कार्ड भी आ रहा है, आपने इस चीज़ को गौर फरमाना है। और यहाँ पे है फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड, जो बता रहा है कि दिल तो आपने दिल से लगाया, प्यार भी बड़े अच्छे से किया, रिश्ते में सब कुछ सही चल रहा था, फिर क्या हुआ? फिर हुआ उलझने पैदा हुई, लोगों के लड़ाई झगड़े, यानी कि और लोग दखल अंदाजी करने लगे, ज़्यादा हदें बढ़ गई और रिश्ते में दरारें आने शुरू हो गई। रिश्ता क्यों दरार पे आया ये भी मैं आपको बताती हूँ। लोगों की लड़ाई झगड़े की वजह से नहीं आया रिश्ता, तब ऐसे दरार में आया कि जो आपका person है, हैंग्ड मैन का कार्ड आया है। देखिए हैंग्ड मैन का कार्ड है, टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है कि ये रिश्ते को संभाल नहीं पाए, ये उलझे पुलझे इंसान थे। जब इनका रिश्ता संभालने का टाइम आया तो इनसे रिश्ता नहीं संभाला गया, क्योंकि जो ये रिश्ते होते हैं इनको संभालने के लिए ब्रेन बहुत पावर वाला चाहिए और साथ में उससे ज़्यादा कहीं हिम्मत चाहिए। जो इस इंसान के अंदर ब्रेन तो था लेकिन हिम्मत नहीं थी और सामने वालों ने उसी चीज़ का फ़ायदा उठाया और ये बंदा है या बंदी चुप करके बैठ गया। अगर आज आपके साथ इस सिचुएशन में है, अगर है तो ये आज भी रिश्ता ये संभाल नहीं पा रहा, तो इसलिए आपका रिश्ता जो है ख़राब हो गया। डेथ का कार्ड, डेथ का कार्ड ये बता रहा है बहुत से लोगों का रिश्ता जो है इस टाइम nocontact में है। आप लोग सोच चुके हो कि अब इस रिश्ते में कुछ नहीं बचा, सारे रंग ख़त्म हो चुके हैं, ये रिश्ता एक बेरंग हो गया है। जब चीज़ कोई बेरंग हो जाती है तो उसको देखने का मन नहीं करता, नहीं ना करता। लेकिन रिश्ता एक ऐसी चीज़ है कि जब ये बेरंग हो जाता है तो इसकी याद सबसे ज़्यादा आती है और इसको कहते हैं ट्रू लव सच्चा प्यार और एक अच्छी सोच। लेकिन गाइस, रिश्ता टूटने के बाद अगर ये इस इंसान का कहो तो ये इंसान जैसे पहले थे ऐसे ही अगर कुछ लोगों के रिश्ते में अभी भी कुछ ऐसा चल रहा है तो ये हैंग्ड मैन की एनर्जी करा बता रही है कि ये अपनी बुजदिली या अपनी मासूमियत को यही बोलने वाला इंसान है कि जो करेगा divine अच्छा करेगा, जो होगा जब कभी आप इनको कहते होगे ईश्वर अच्छा करेगा, भगवान पे भरोसा रखो, हम कर क्या सकते हैं, अब बड़ों का मानना ज़रूरी है, लोगों की नज़रों में आ गए हैं, कुछ ऐसे एक्सक्यूज़ देंगे कि जिसमें आपको दिल करेगा भी अब इस इंसान का मैं क्या करूं, ये तो सिर्फ बातों से खा रहा है। तो आज भी इस इंसान की एनर्जी ऐसी है क्योंकि इसने divine पे सिर्फ भरोसा रखा हुआ है, क्योंकि ये जानते हैं कि ये ज़्यादा उलझ नहीं सकते, ज़्यादा इंसान पावर में नहीं आ सकता। तो इसलिए आपके रास्ते का कुछ लोगों का लगा हुआ है ब्रेकअप। लेकिन गाइस आपको मैं बता दूं, इस इंसान के रिश्ते का और आपका ब्रेकअप चाहे लगा हुआ है, लेकिन ये इंसान जो खुश नहीं है, क्योंकि यहाँ जो हमें हर्मिट का कार्ड मिला है ना, वो ये बता रहा है कि ये लोगों को या आपको अक्ल, इन्होंने बहुत अक्ल दी, काफ़ी अपनी बुद्धिमानी दिखाई, काफ़ी ये कहा कोई बात नहीं, वक्त का इंतज़ार करो, सब देखते हैं, हम भी देख लेंगे, कहाँ जाऊँगा मैं तुम्हें छोड़ के। लेकिन अंदर से ये इंसान टूटा हुआ है। क्यों टूटा हुआ है मैं आपको बताती हूँ। यहाँ जो बॉटम में है ना king of wands, king of wands, वो अभी भी थर्ड पार्टी इनमें बारी है। थर्ड पार्टी का डर इनके दिल में अभी भी है। इनके साथ कुछ ऐसा घटित हो जाएगा इनको लगता है अगर इन्होंने अपनी मन मर्जी करी तो। गाइस थर्ड पार्टी जो है इनकी फैमिली का कोई मेंबर भी हो सकता है। और मैं आपको बताऊं, कुछ लोगों के पर्सन जो है यहाँ ब्लैकनेस दिखा रही है कि टॉक्सिक फैमिली से बिलोंग करते हैं। अगर ये बात सही है तो मुझे आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है कि मैडम आप सही थे। बस मैं यू आर राइट लिखोगे मैं समझ जाऊंगी ये चीज़ आपके साथ मैच हुई है। तो गाइस ये इंसान जो इसलिए ज़्यादा परेशान है, इसने जितनी बुद्धि वाली बातें करनी थी वो कर ली आपके साथ, अब इसके पास कुछ नहीं है, अंधेरी छाया, ना कोई रिश्ता, ना कोई किनारा, ना कोई रास्ता। ये अपने आप को एक ऐसा इंसान महसूस कर रहे हैं। और डेविल का कार्ड मैं बता देती हूँ, हो सकता है आपके रिश्ते पर या आपके पर्सन के रिश्ते पर किसी ने कुछ नज़र लग रखी है, जिसको कहते हैं नज़र लग रखी है, जैसे होता है ना किसी चीज़ को बुरी नज़र, वो लग रखी है, जहाँ हो सकता है किसी ने कुछ करवा रखा हो। क्योंकि हमें कई बार कार्ड ऐसे आते हैं और सच में निकलता है कि हाँ फलाने ने किसी पे करवा रखा था। तो गाइस इनके सबके इलाज होते हैं, लेकिन नज़र भी जो होती है किसी करवाए से कम नहीं होती। तो आपने ये ध्यान रखना है कि जो इंसान आपके रिश्ते को और इनके रिश्ते को पसंद नहीं करता, बेशक ऊपर से आपका जितना मर्जी शुभ चिंतक बनता है, उसको आपने कभी भी अपने दिल की बात नहीं बतानी। तो गाइस इस इंसान का हाल अब ये है। अब आ गई बात, ये अपने आप को जब से आपका और इनका रिश्ता खराब हुआ है, ये इंसान जो है ना अपने आप में उलझा पड़ा है। इसके दिल और दिमाग में काफ़ी भार है, काफ़ी उलझने हैं। इसको ऐसे लगता है कि पैरों के नीचे ज़मीन खिसक गई है। कहीं ना कहीं इसका फिज़िकल का भी इसके ऊपर इस इन बातों से असर पड़ा है और कहीं ना कहीं इनको फाइनेंस पे भी लॉस हुआ है। लेकिन ये गाइस आपकी तरफ इनका अट्रैक्शन पूरा है। डेविल का कार्ड ये भी बताता है ये आपको मिस बहुत करते हैं और divine भी कहता है भले ही सब चीज़ें छूट गई है लेकिन बहुत कुछ अभी बाकी है। सूरज डूबता है तो क्या मैं कहती हूँ, निकलता है। आपके रिश्ते की न्यू बिगनिंग ये इंसान चाहता है, क्योंकि द लवर का कार्ड है गाइस, यानी कि आप लोगों का सोलमेट कनेक्शन है। ये इंसान सोलमेट का बनाया हुआ आपके पास आया है। आप लोगों के रिश्ते को एंजल की ब्लेसिंग है। भले ही आप लोग दूर रहते हैं लेकिन आपकी धड़कनें जो है दूर बैठे एक दूसरे को सुन लेती है। इनके मन की इंटेंशन ये है, ये आपके साथ सेलिब्रेशन यानी कि इंजॉय करें, पार्टियां, एंगेजमेंट, शादी, बच्चे, हैप्पी फैमिली, हैप्पी फैमिली के साथ एक प्यारा सा छोटा सा घर जिसमें एक प्यारा सा परिवार हो और ढेर सारा प्यार हो। इस बंदे की तमन्ना ये है। लेकिन गाइस इसने सब कुछ divine के ऊपर छोड़ रखा है। ये तो अच्छी बात है, लेकिन अंदर से आपको लेकर ये बंदा हर्मिट का पहला कार्ड आया है, बहुत होपलेस है। अगर ये इस टाइम आपके साथ रिश्ते में चल रहा है तो भी, अगर इसने आपको ब्लॉक डाल रखा है, रिश्ता ख़त्म जैसा है तो भी, लेकिन आपको मिस बहुत करता है। इसकी अंदर की intention है आपके साथ प्यार, मोहब्बत, घर, गाजा बाजा और पार्टियों की, क्योंकि divine ने आप दोनों को एक दूसरे के लिए बनाया है। लेकिन यहाँ ये इंसान हर्मिट के मोड में तब चला गया है क्योंकि ये जानता है कि इनके सर पे अभी थर्ड पार्टी का प्रेशर पूरा है। तो चलिए आज मैं कार्ड निकाल के देखती हूँ आप लोगों के लिए, क्या ये थर्ड पार्टी कभी जाएगी या कब तक जाएगी, क्योंकि जो भी चीज़ आती है कभी ना कभी तो जाना होता ही है। परमानेंट कोई भी चीज़ नहीं रुकती, जैसे प्यार नहीं रुकता वैसे नफ़रत भी नहीं रुकती। दुख सुख सब थोड़ी टाइम के लिए आता है और ये चीज़ें हमें आती हैं हमें ये सिखाने के लिए कि उठ, मुझे भूल गया है, मुझे याद कर, मैं भी तेरा अपना हूँ। मैं divine की, universe की बात कर रही हूँ। चलिए, कब तक, कब तक गाइस फाइव वीक लग रहे हैं। अगर आपके रिश्ते में अभी कुछ प्रेजेंट में ऐसा चल रहा है, मैं आपको साफ-साफ बता देती हूँ, अगर आपके रिश्ते nocontact में हैं, ब्लॉक हुआ हुआ है, ये पर्सन इग्नोर कर रहे हैं, तो आपको फाइव मंथ लग सकते हैं। ये दोनों लोगों के लिए हैं जिनका रिश्ता अभी प्रेजेंट में ख़राब है लेकिन चल रहा है, उनको तो फाइव वीक, और उनको जिनका बंद है उनके लिए फाइव मंथ। चलिए मैं आपके लिए एक एडवाइस कार्ड निकालती हूँ जिसमें आपको बताती हूँ कि आपने क्या करना है। आपके लिए एडवाइस कार्ड है गाइस ये वाला, टू ऑफ पेंटिकल्स। तो आपके लिए divine ने ये कार्ड निकाला है कि आपको इनबैलेंस नहीं होना, अपने रिश्ते को लेके इनबैलेंस नहीं होना। और इस, इस पर्सन को आप याद तो करोगे लेकिन अपनी कोई बुज़दिली वाली हरकत नहीं करनी, क्योंकि जहाँ आपने ये कोई हरकत करी रिश्ता बनते बनते फिर पहले वाले मोड़ पे आ सकता है। और आपको पॉजिटिव बने रहना है। जैसे जैसे आप ये सब चीज़ें करोगे तो आपका हैप्पी फैमिली का सपना पूरा हो जाएगा। तो चलिए एक कार्ड के लिए आपकी रेमेडी देखती हूँ, कोई रेमेडी है। अगर आप लोगों के साथ ये रीडिंग मैच करेगी तो मैं रेमेडी निकालती हूँ। फुल टू फुल मैच करनी चाहिए रेमेडी के लिए।
Guys, four of swords, remedy में आपको क्या करना है? रेमेडी में आपके रास्ते जो है ब्लॉक हो रखे हैं। मैं बता रही हूँ कि आपके रिश्ते को नज़र लगी हुई है या किसी ने कुछ करवा रखा है, तो आपको क्या करना है, आपको नीले और काले कपड़ों का परहेज़ करना है। जैसे जैसे आप इन चीज़ों को करोगे, लेकिन आपने ये रेमेडी तब करके देखनी है अगर आपके साथ ये फुल टू फुल पूरी मैच करती हो। और अगर आप अपने रिश्तों के लिए ज़्यादा टेंशन में हैं, आपको लगता है कुछ हो नहीं रहा, तो यहाँ रोज़ क्वार्ट्स ब्लैक है वो भी यहाँ पे है। आप चाहें तो मुझ पे व्हाट्सएप पे हाई लिख के उनके बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो ये थी आज की रीडिंग जो जर्नल है। अगर आप पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं जिसमें आपकी और आपके person की जानकारी हो और जिसमें आपके सवाल हो और आपको अपने सवालों के जवाब मिले, तो वो भी यहाँ पे अवेलेबल है। आपने क्या करना है, आपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ जो है स्लॉट जो है बुक करवाना है, स्लॉट में जाके सेशन जो है बुक करवाना है। पर्सनल रीडिंग जो है पे रीडिंग है, जेन्युइन रेट में है और पूरे सीक्रेट वे में वो रीडिंग होगी। तो चलिए, ये रीडिंग थी जनरल, मैंने पर्सनल का भी बता दिया। अगर रोज़ क्वार्ट्ज और ब्लैक की आपको कुछ चाहिए तो आप मुझे इन्फॉर्म कर सकते हो। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कीजिए, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी, जो बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन को तो आपने ज़रूर प्रेस करना है ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे आपके फ़ोन पर। अभी तक के लिए इतना ही, मिलूंगी नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए God ब्लेस यू और जय माता दी अच्छे वाले कार्ड के साथ।